गुलकंद एक हर्बल उत्पाद है, जिसे देसी गुलाब के फूलों की पंखुड़ियों से चीनी मिलाकर बनाया जाता है। गुलकंद बनाकर गुलाब की पंखुड़ियों को मीठे रूप में संरक्षित किया जाता है। यह एक आयुर्वेदिक टॉनिक है। इसे खाने से शरीर में शीतलता आती है और गर्मी धूप से होने वाली आम परेशानियों में लाभ होता है। पतंजलि गुलकंद या गुलाब की पंखुड़ियों का जैम अथवा मुरब्बा अपने ज़बरदस्त स्वास्थ्य लाभों के लिए सर्वोत्तम आयुर्वेदिक दवाओं के अंतर्गत आता है। गुलकंद में ठंडक देने वाले गुण होते हैं। दिव्य गुलकंद 400 ग्राम का पैक 90 रुपीस का आता है। अपने पास के पतंजलि स्टोर से आप खरीद सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए प्रोडक्ट का ऑनलाइन बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। गुलकंद को आमतौर पर गर्मी में खाया जाता है, क्योंकि इसे खाने से शरीर में शीतलता आती है और गर्मी के रोग दूर होते हैं। यह थकावट, सुस्ती, खुजली, दर्द और पीड़ा जैसी सभी गर्मी से संबंधित समस्याओं को कम करने में फ़ायदेमंद है। गुलकंद के अनगिनत स्वास्थ्य लाभ हैं। गुलकंद कब्ज दूर करने में सहायक है। यह पाचन संबंधी परेशानियों जैसे acidity, सूजन, पेट में जलन, अपच, खट्टी डकार, पेट में अल्सर जैसी समस्याओं में फ़ायदेमंद है। गुलकंद एक उत्कृष्ट रक्त शोधक भी है और शरीर से विषाक्त पदार्थों को हटा देता है। घरेलू उपाय की तरह इसे गर्मी की समस्याओं जैसे मुंह के अल्सर, गर्मी के चकत्ते, फोड़े फुंसी, खुजली, हीट स्ट्रोक, नक्सीर फूटना, प्यास अधिक लगना, हीट से रैशेस, पैरों में पसीना आना आदि इसके सेवन से दूर होते हैं। गुलकंद की तासीर ठंडी होने की वजह से इसे खाने से मुंह के छालों में आराम मिलता है। मुंह के छाले हार्मोनल बदलाव, पोषक तत्वों की कमी, फूड एलर्जी और दवाओं के साइड इफ़ेक्ट के कारण हो सकते हैं। इसमें गुलकंद बहुत फ़ायदेमंद है। जिन महिलाओं को पीरियड्स के दौरान हेवी ब्लीडिंग होती है अथवा पीरियड्स से पहले spotting होती है, अगर ब्लैक डिस्चार्ज अथवा ब्राउन डिस्चार्ज होता हो तो गुलकंद खाना फ़ायदेमंद हो सकता है। यह आपके हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाने में भी मदद कर सकता है। गुलकंद हृदय को ताकत देता है, इसके अलावा पित्त के रोगों में फ़ायदा पहुंचाता है।
गुलकंद में विटामिन सी होता है, जो बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है, जो सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। त्वचा के लिए गुलकंद बेहतरीन साबित हुआ है। इसमें विटामिन सी और फ्लेवोनॉइड्स का उच्च स्तर होता है। इसमें त्वचा के चकत्तों का इलाज करना, मुहासों को कम करना, त्वचा को सूरज की क्षति से बचाना, सनबर्न को ठीक करना, खून को साफ करके त्वचा की रंगत को निखारता है, त्वचा को अंदर से पोषण देता है। बात करते हैं गुलकंद कब और कैसे खाएं। इसे आप सुबह और शाम के नाश्ते में ले सकते हैं। अगर आप कब्ज़ की समस्या से पीड़ित हैं तो रात को सोने से पहले इसका सेवन कर सकते हैं। कितना खाएं? एक से दो चम्मच गुलकंद खाया जा सकता है। इसे आप पानी या दूध में मिलाकर सेवन कर सकते हैं। पाचन के लिए इसे भोजन के आधे घंटे बाद भी ले सकते हैं। सावधानियों की बात करें तो क्योंकि इसमें ज़्यादा मात्रा में चीनी मिलाई गई है तो मधुमेह यानी डायबिटीज़ के रोगी इसे ना लें। गर्भवती महिलाएं ज़्यादा ना लें, छोटे बच्चे भी ज़्यादा मात्रा में ना लें। अपने दिन की शुरुआत गुलकंद से करने से आप पूरे दिन ऊर्जावान रह सकते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर करें। Thank you all for watching.